Jio Payment bank और Airtel Payment Bank दोनों में से किसका चार्जेस सबसे ज़्यादा है सेविंग अकाउंट का, आज के इस वीडियो में डिटेल में बात करेंगे कि अभी फ़िलहाल Jio Payment bank और Airtel Payment Bank में काफ़ी अपडेट आ चुका है 2024 में। तो अगर आपको एक सेविंग अकाउंट ओपन करना है, पेमेंट बैंक में अकाउंट ओपन करने के बारे में सोच रहे हैं, तो आपको पता होना चाहिए कि Airtel Payment Bank में ज़्यादा चार्जेस है सेविंग अकाउंट के या फिर Jio Payment bank के सेविंग अकाउंट में ज़्यादा चार्जेस है। तो सबसे पहले यहाँ पे दोनों का मैंने अकाउंट का जो चार्जेस है वो निकाल लिया है, Jio Payment bank का और Airtel Payment Bank का। तो यहाँ पे मैं दोनों की ऑफिशियल वेबसाइट पे आ चुका हूँ, Jio Payment bank का और Airtel Payment Bank का। तो सबसे पहले Jio Payment bank की बात करें तो अभी Jio Payment bank में यहाँ पे दो वेरिएंट सेविंग अकाउंट का आ चुका है, जियो डिजिटल सेविंग अकाउंट और जियो डिजिटल सैलरी अकाउंट। तो हम आज चार्जेस के ऊपर बात करेंगे, क्या-क्या चार्जेस है, जैसे कि मंथली एवरेज बैलेंस कितना मेंटेन करना है, अगर आप मेंटेन करते हैं तो उसके लिए चार्जेस क्या होगा, डेबिट कार्ड का चार्जेस क्या है, फिजिकल डेबिट कार्ड का चार्जेस क्या है, ट्रांजैक्शंस की चार्जेस क्या-क्या होता है। तो ये सारे चार्जेस हम Jio Payment bank में भी देखेंगे और Airtel Payment Bank में भी देखेंगे। तो सबसे पहले अगर Jio Payment bank की बात करें तो यहाँ पे मंथली एवरेज बैलेंस की बात करें कि आपको महीने में सेविंग अकाउंट में कितना रखने की ज़रूरत है, तो यहाँ पे जियो डिजिटल सेविंग अकाउंट और जियो डिजिटल सैलरी अकाउंट दोनों में यहाँ पे नील है, मतलब कि कोई भी पैसा आपको पैसा मंथली वाइज रखने की ज़रूरत नहीं है। अब यहाँ पे अगर मंथली वाइज कोई भी पैसा रखना नहीं है, मेंटेन नहीं करना है, तो आपके कोई भी नॉन मेंटेनेंस चार्जेस भी नहीं लगेगा आपके सेविंग अकाउंट पे। तो दोनों ही यहाँ पे नील है। वहीं पे एयरटेल की बात करें तो एयरटेल के ऊपर डिटेल में अभी आगे बात करेंगे, फिलहाल मैं आपको Jio Payment bank का पहले बता देता हूँ। तो यहाँ पे आपने देखा कि एवरेज मंथली बैलेंस यहाँ पे कुछ भी नहीं है। अब यहाँ पे बात करते हैं डेबिट कार्ड का, ठीक है। तो यहाँ पे आपको Jio Payment bank में वर्चुअल डेबिट कार्ड मिल जाता है जिसका कोई भी चार्जेस नहीं है, ठीक है। वर्चुअल डेबिट कार्ड आपको कौन सा मिलेगा, रुपए प्लेटिनम डोमेस्टिक, मतलब आप इंडिया में ही यूज़ कर पाएंगे रुपए जो डेबिट कार्ड होगा वो। फिजिकल डेबिट कार्ड भी आपको मिलता है, लेकिन उसका जो चार्जेस है उसका भी चार्जेस कुछ भी आपसे नहीं लिया जाता, जो कि आप यहाँ पे देख सकते हैं एन ए लिखा हुआ मतलब नहीं लिखा हुआ है, ठीक है। ट्रांजैक्शंस लिमिट की बात करें तो यहाँ पे आपको पोस्ट मशीन ई कॉमर्स के लिए डेढ़ लाख रुपए आप, आपको स्पेंड करने के लिए डेली लिमिट मिल जाता है। डेली एटीएम से विड्रॉ करते हैं तो उसके लिए आपको कोई भी लिमिट ही नहीं दिया गया है, ठीक है। मंथली फ्री एटीएम ट्रांजैक्शन उसका भी कोई भी लिमिट नहीं है। हालांकि इधर के साइड आप देखेंगे salary digital, Jio digital salary account में तो उसमें कुछ लिमिट है, जैसे कि मंथली आपको टेन फाइनेंशियल और नॉन फाइनेंशियल आपको ट्रांजैक्शन मिलता है।
डेली विड्रॉल लिमिट है वो आपको पचास हज़ार रुपये मिलता है। यहाँ पे Jio Payment bank की बात करें तो वर्चुअल डेबिट कार्ड का कोई चार्जेस नहीं है, फिजिकल डेबिट कार्ड का कोई भी इशुएंस चार्जेस नहीं है, ठीक है। एनुअल चार्जेस है लेकिन इशुएंस चार्जेस नहीं है, ठीक है। तो ऐसा नहीं आप सोचिए कि बिल्कुल फ्री होगा, आपको सालाना चार्जेस देने पड़ेंगे, बट आपको जब कार्ड आपके घर पे आएगा फर्स्ट टाइम तो उस समय आपको इशुएंस चार्जेस नहीं लगेगा। बाकी मैंने आपको लिमिट बता दिया, लिमिट के लिए कोई भी रिस्ट्रिक्शंस यहाँ पे नहीं है, सिर्फ यहाँ पे आपको पोस्ट मशीन या फिर ई कॉमर्स के लिए आपको डेढ़ लाख रुपए स्पेंड करने का डेली लिमिट मिल जाता है। बाकी और भी अगर ट्रांजेक्शन फीस की बात करें तो यहाँ पे सारा चीज़ फ्री है, जो कि आप देख सकते हैं। N E F T, I M P S, R T G S, U P I किसी भी थ्रू अगर आप डिजिटल पेमेंट करते हैं तो उसके लिए एक भी पैसा आपको कहीं पे भी कोई भी ट्रांजेक्शन फीस देने की ज़रूरत नहीं है। लिमिट की बात करें तो I am P S पे आपको पर ट्रांजेक्शन पाँच लाख रुपए तक मिलता है। N E F T पर ट्रांजेक्शन लिमिट कुछ भी नहीं है, मतलब एन ई एफ टी से जितना मर्जी आप ऑनलाइन ट्रांजेक्शन्स कर सकते हैं। यूपीआई पर ट्रांजेक्शन्स की बात करें तो आपको एक लाख रुपए की लिमिट मिलती है, एक लाख रुपए लिमिट यूज़ कर लेंगे, उसके बाद आपको जो नेक्स्ट मंथ आपको फिर से मिलेगा। पर डे डेबिट कार्ड की लिमिट की बात करें तो यहाँ पे कोई भी पर डे डेबिट कार्ड का लिमिट नहीं है, जितना आप ट्रांजेक्शन करना चाहें कर सकते हैं। एसएमएस अलर्ट की सर्विसेज की बात करें तो यहाँ पे Jio Payment bank में आपको फ्री मिलता है, सैलरी अकाउंट में भी और यहाँ पे डिजिटल सेविंग अकाउंट में भी। मंथली स्टेटमेंट आपको मिल जाएगा ईमेल के थ्रू बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट, और भी बाकी चीज़ें वो आपको यहाँ पे फ्री ऑफ कॉस्ट देखने को मिल जाएगा। फिजिकल स्टेटमेंट कुछ भी लेते हैं तो उसमें आपको पैसे देने पड़ेंगे, ये आपको हर एक बैंक में लगता है। नॉमिनेशन का फैसिलिटी मिल जाएगा, जिसे नामती बोलते हैं, ये भी फैसिलिटी है। स्विफ्ट फैसिलिटी यहाँ पे आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाता है, ठीक है। स्विफ्ट फैसिलिटी क्या होता है इसके ऊपर हम आगे डिटेल में बात करेंगे, अगर आप इंटरेस्टेड है तो मुझे नीचे कमेंट कर दीजिएगा स्विफ्ट, ठीक है, तो मैं आप समझ जाऊंगा कि स्विफ्ट फैसिलिटी के बारे में आप जानना चाहते हैं। Interest rate की बात करें तो यहाँ पे three point five percent per annum आपको यहाँ पे Interest rate मिलेगा और क्वार्टरली पेएबल होगा। क्वार्टरली पेएबल मतलब हर तीन तीन मंथ में आपके बैंक अकाउंट में जो भी Interest rate आपका बनेगा three point five percent per annum के अकॉर्डिंग वो आपके अकाउंट में भेज दिया जाएगा। तो मोटा मोटी यहाँ पे अगर Jio Payment bank की बात करें तो डिजिटल अकाउंट की, तो यहाँ पे बहुत ही कम चार्जेस है, ठीक है। केवल अगर आपको एटीएम कार्ड चाहिए तो उसी का ही आपको एनुअल चार्जेस देने पड़ेंगे, बाकी का यहाँ पे कोई भी मुझे ऐसा चार्जेस नहीं दिख रहा है जो कि थोड़ा सा यहाँ पे ऑड हो या फिर भारी पड़ता हो। तो यहाँ पे बेसिकली बात करें तो Jio Payment bank में काफ़ी अच्छा है, इसमें कोई भी यहाँ पे चार्जेस वगैरह नहीं है। अब चलते हैं कि यहाँ पे Airtel Payment Bank में किस तरह का चार्जेस हमें देने पड़ते हैं और क्या-क्या चार्जेस देने पड़ते हैं। तो यहाँ पे schedule of charges of saving account, saving bank account, इस पे आप क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे सारा चार्जेस जो है यहाँ पे दिख जाएगा।
ठीक है, तो यहाँ पे बगल में आपको सर्विसेज दिखेगा, इधर चार्जेस दिखेगा। तो सबसे पहले अकाउंट फैसिलिटेशन चार्जेस, इसमें आपको हंड्रेड रुपीज़ का चार्जेस है। उसके बाद है यहाँ पे annual subscription charges, annual subscription charges आपको hundred rupees plus eighteen percent G S T charges है। और ये आपके अकाउंट मेंटेनेंस चार्जेस भी आपको पे करने पड़ेंगे बयालीस रुपये plus eighteen percent G S T per quarter. Account operation charges भी आपको देने पड़ेंगे पंद्रह रुपये plus eighteen percent G S T per quarter. ये एसएमएस अलर्ट की चार्जेस की बात करें तो यहाँ पे जीरो जीरो पॉइंट थ्री पैसे का यहाँ पे पर एसएमएस का यहाँ पे चार्जेस लगेगा। जितना आपका एसएमएस अलर्ट आपको मिलेगा उसके अकॉर्डिंग आपको चार्जेस यहाँ पे लगाए जाएंगे। जीरो पॉइंट थ्री पैसे के अकॉर्डिंग ऐड किया जाएगा। तो जो भी चार्जेस होता है बाद में वो आपको क्वार्टरली काट लिया जाएगा आपके बैंक अकाउंट से। Cash deposit, load cash, internet banking, mobile banking app के थ्रू ये बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है, इसमें आपको कोई भी चार्जेस नहीं लगता है। बाकी cash deposit, load cash banking point के थ्रू करते हैं तो उसमें कुछ यहाँ पे कुछ यहाँ पे फ्री दिया गया है, जैसे कि जीरो रुपये से लेके पच्चीस हज़ार रुपये के बीच में ये फ्री है। बाकी के आप करते हैं तो zero point five percent of deposit amount, या फिर या अगर उससे ज़्यादा भी करते हैं पचास हज़ार से ज़्यादा तो zero point seven five percent of the deposit amount ये आपको चार्जेस देने पड़ेंगे बैंकिंग पॉइंट के थ्रू करते हैं तो। बाकी अगर आप खुद से कर लेते हैं और डिपॉजिट या फिर आप जमा करते हैं तो फिर मतलब कोई भी चार्जेस आपसे नहीं लिया जाएगा। कैश विड्रॉ की बात करें तो कैश विड्रॉ आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं कि आपको कितना कैश विड्रॉ मिलता है। दस हज़ार रुपये तक आपको यहाँ पे कैश विड्रॉ मिलेगा पर मंथ, वो भी बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। अगर आप इससे ज़्यादा विड्रॉ करते हैं तो आपको यहाँ पे zero point six five percent of withdrawal amount charges देने पड़ेंगे। मतलब कि मान लीजिए आपने यहाँ पे पंद्रह हज़ार रुपये यहाँ पे आपने विड्रॉ किया, तो पंद्रह हज़ार विड्रॉ किया तो आपका अगर लिमिट है यहाँ पे टेन थाउजेंड, तो टेन थाउजेंड पे आपको नहीं लगेगा, पाँच हज़ार पे लगेगा। कितना परसेंट? पाँच हज़ार का zero point six five percent जो भी होता है वो चार्जेस आपको लगेंगे। कार्डलेस विड्रॉल की बात करें तो वो वो यहाँ पे बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है, कोई भी इसके लिए चार्जेस नहीं है। एपीएस के थ्रू यहाँ पे ट्रांजेक्शन्स करते हैं तो यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं, दो ट्रांजेक्शन्स यहाँ पे डे में आप कर सकते हैं, मैक्सिमम आपको टेन टेन ट्रांजेक्शन्स मिलता है मंथ में। अगर आप इसके बियॉन्ड करते हैं तो आपको जो है चार्जेस देने पड़ेंगे। फंड ट्रांसफ़र की बात कर लेते हैं तो यहाँ पे फंड ट्रांसफ़र सारा कुछ फ्री है, जो कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। ठीक है, वो मोबाइल ऐप के थ्रू करेंगे तो उसके लिए कोई भी चार्जेस नहीं लगेगा। I M P S, R T G S ये सब यहाँ पे फ्री कॉस्ट आपको जो है देखने को मिल जाएगा। तो ये यहाँ पे और भी कई तरह के जो अभी तक बचा ही है, जो कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, जैसे कि मिनिमम कैश डिपॉजिट अमाउंट जो है वो टेन रुपीज़ है, मिनिमम कैश विड्रॉल है वो टेन रुपीज़ है। तो इस तरीके से यहाँ पे और भी इंफॉर्मेशन जो है दिया हुआ है। तो अभी तो यहाँ पे अगर मेनली बात करें तो अगर दोनों में कंपेयर करें कि Jio Payment bank और Airtel payment bank saving account के चार्जेस किसके ज़्यादा है, तो आप खुद भी देख सकते हैं जहाँ पे Jio Payment bank में आपको कुछ भी चार्जेस नहीं लग रहे हैं, वहीं पे आप Airtel Payment bank में शुरुआत से ही आपको यहाँ पे जो चार्जेस आप देख रहे हैं, ठीक है। तो इस तरीके से subscription charges, maintain charges, SMS alert charges, जो कस्टमर को ज़्यादा नीड होता है उसके ऊपर यहाँ पे जो है चार्जेस आपसे लिया जाएगा, छोटा मोटा चार्जेस। तो मैंने आपको दोनों में कंपेयर कर दिया है कि आपको जो है किसमें अकाउंट ओपन करना है, Airtel Payment bank में या फिर Jio Payment bank में। दोनों के चार्जेस मैंने आपको दिखा दिया है, आप समझ गए होंगे कि मैं यहाँ पे क्या बोलने की कोशिश कर रहा हूँ। तो I hope कि आपको ये समझ में आ गया होगा किसका चार्जेस ज़्यादा है, किसका चार्जेस कम है। तो आप अपने से यहाँ पर डिसाइड कर सकते हैं कि आपको अकाउंट किस में ओपन करना चाहिए। तो मैं आपसे मिलता हूँ अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।